नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित। Uttar Pradesh के मुखिया योगी आदित्यनाथ बीजेपी के फायर ब्रांड नेता रहे हैं। आपको पता होगा कि उनके तमाम बयान ऐसे रहे हैं जिसकी वजह से वो लगातार विवादों में भी रहे हैं और इसी वजह से उनकी मुश्किलें भी लगातार कभी-कभी बढ़ती रही हैं और फिलहाल अब उन्हें जान से मारने की धमकी मिली है। लगातार ऐसी खबरें आती रहती हैं जब Uttar Pradesh के मुखिया योगी आदित्यनाथ को कभी बम से उड़ाने की धमकी मिलती है तो कभी उनसे, उन्हें गोली मारने की धमकी मिलती रहती है। फिलहाल ताजा खबर यह है कि cm yogi आदित्यनाथ को बम से उड़ाने की धमकी मिली है और उनके लिए एक चिट्ठी लिखी गई है और ये चिट्ठी Devendra tiwari के घर पर भेजी गई है। Devendra tiwari वो शख्स है जिन्होंने अवैध बूचड़खानों के खिलाफ पीआईएल डाली थी और उन्हें भी जान से मारने की धमकी मिली है। तो चिट्ठी में cm yogi आदित्यनाथ Devendra tiwari को बम से उड़ाने की धमकी दी गई है, जिसके बाद से प्रशासन के हाथ पांव फूल गए हैं और लगातार इस मामले की जांच शुरू कर दी गई है। तो इस वक्त की बहुत बड़ी खबर है कि Uttar Pradesh के मुखिया योगी आदित्यनाथ को जान से मारने की धमकी मिली है और बम से उड़ाने की धमकी उन्हें दी गई है। चिट्ठी में लिखा गया है और यह चिट्ठी cm yogi आदित्यनाथ और Devendra tiwari के लिए लिखी गई है और बैग में भरकर यह चिट्ठी Devendra tiwari के घर पर भेजी गई थी, जिसमें लिखा गया है कि Uttar Pradesh के मुखिया योगी आदित्यनाथ को और Devendra tiwari, जिन्होंने अवैध बूचड़खानों के खिलाफ पीआईएल डाली थी, उन्हें जान से मार दिया जाएगा, बम से उड़ा दिया जाएगा। और यह खबर जैसे ही आई, Uttar Pradesh प्रशासन के हाथ पांव फूल गए। फिलहाल एनसीआर की पुलिस इस मामले में जांच में जुट गई है और अब देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है। लेकिन Uttar Pradesh के मुखिया योगी आदित्यनाथ को जान से मारने की धमकी मिली है। तो इस वक्त की ये वैसे आपको बता दें कि लगातार ऐसी खबरें आती रहती है। अभी कुछ दिन पहले भी cm yogi आदित्यनाथ को जान से मारने की धमकी मिली थी, पिछले साल भी उन्हें ऐसी धमकी मिली थी। लगातार ऐसी धमकियां उन्हें आती रहती हैं, जिसके बाद उनकी सुरक्षा भी बहुत ज्यादा टाइट कर दी जाती है। वैसे सूबे के मुखिया हैं तो उनके पास परिंदा भी पर नहीं मार सकता है, लेकिन जब खबरें ऐसी आती हैं तो निश्चित तौर पर सुरक्षा व्यवस्था को लेकर और सावधानी बरती जाती है। फिलहाल योगी आदित्यनाथ के अलावा तमाम खबरें ऐसे भी आई जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह को भी जान से मारने की धमकियां मिलती रही हैं, लेकिन हर बार प्रशासन इन सब चीजों पर काबू पा लेता है। फिलहाल Uttar Pradesh प्रशासन, दिल्ली एनसीआर की पुलिस इस पूरे मामले में तहकीकात कर रही है। देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है और क्या ये आरोपी गिरफ्तार होते हैं।